Hello guys, welcome back to my channel Simplified Study Official. तो गाइस आज की वीडियो में हम करने वाले हैं rights of a company auditor, auditing and secretarial practices की बुक से Bcom 4th same की। तो इसकी फुल playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो guys without wasting our time let's start the video. और गाइस अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ फटाफट से इस चैनल को लाइक कर दो, सॉरी सब्सक्राइब कर दो एंड इस वीडियो को लाइक कर दो। तो गाइस आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला राइट आ जाता है कंपनी auditor का, वो आ जाता है right to access books of account. Her company के auditor का ये राइट है कि वो बुक्स, अकाउंट्स या वाउचर है जो वो कंपनी के, वो उसे क्या कर सकता है, एक्सेस कर सकता है, क्योंकि उसका auditing का काम है तो उसे चेक तो करना है ना, हर चीज़, अकाउंट देखने पड़ेंगे, बुक्स ऑफ अकाउंट और वाउचर्स उसे देखने पड़ेंगे। नेक्स्ट आ जाएगा right to obtain information and explanation. Auditor एक ऑथराइज्ड पर्सन है, उसको वो जो, अ, कंपनी के जो भी मेंबर्स हैं या फिर ऑफिसर है वो क्या करेंगे, auditor को अगर उसको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वो उसे प्रोवाइड करेंगे, because वो auditor है, उसे अपने काम के लिए इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी, तो इन्फॉर्मेशन और एक्सप्लेनेशन सारी उसे दी जाएगी कम ऑफिसर के थ्रू या फिर मेंबर्स के through. Next guys third right आ जाएगा right to inspect branch account. अगर मान लो किसी ब्रांच ऑफिस है कंपनी का, वो audit किया जा रहा है किसी और पर्सन के थ्रू, वो कंपनी auditor नहीं है, किसी और पर्सन के थ्रू वो audit किया जा रहा है ब्रांच ऑफिस, तो, तो audit, auditor के पास, कंपनी के auditor के पास ये राइट है कि वो, अ, ब्रांच ऑफिस जा सकता है और वहाँ जो उसे नेसेसरी इन्फॉर्मेशन चाहिए वो वहाँ से जाके ले सकता है। तो गाइस नेक्स्ट आ जाएगा right to receive notice. Right to receive notice में जो auditor का राइट है वो हमारा आ जाता है कि जो auditor है हमारा, अगर कंपनी में कोई नोटिस दिया जा रहा है, मान लो, अ, एनुअल जनरल मीटिंग होने वाली है कंपनी में, ठीक है, मतलब उस नोटिस में बताया जाएगा कि कब मीटिंग होगी, किस डेट को होगी, किस कारण से हो रही है ना, सब चीज़ें उसमें मेंशन होगी। तो auditor का ये हक है कि उसे सारे जो नोटिस हैं वो उसे मिले, ठीक है। नेक्स्ट आ जाएगा हमारा, नेक्स्ट गाइस हमारा आ जाता है fifth point, right to sign the audit report. Only जो पर्सन auditor के रूप में अपॉइंट किया गया है कंपनी के द्वारा, उसे ये राइट है कि वो audit की जो रिपोर्ट है, जो auditor रिपोर्ट देता है, आ, सब कुछ एग्जामिन करने के बाद, बुक्स ऑफ अकाउंट्स को एग्जामिन करने के बाद auditing, audit अपनी रिपोर्ट, audit रिपोर्ट देता है auditor, वो कौन साइन करेगा, सिर्फ और सिर्फ auditor ही करेगा कंपनी को, जिसको अपॉइंट किया गया है कंपनी के द्वारा एज एन auditor. नेक्स्ट हमारा आ जाएगा right to seek legal and technical advice. अगर auditor को अपना काम करते समय कोई भी टेक्निकल या फिर लीगल की लीगल एडवाइस चाहिए तो वो कंपनी के थ्रू, ऑफिसर्स के थ्रू वो एडवाइस ले सकता है, ठीक है। उसे अपने काम करने के लिए कोई टेक्निकल एडवाइस चाहिए, वो कंपनी के थ्रू या अपने क्लाइंट के थ्रू वो क्या कर सकता है, ले सकता है।
नेक्स्ट गाइस हमारा आ जाता है राइट टू बी इंडेमनीफाई। अगर मान लो एक auditor है, उसने अपना काम किया, बुक्स ऑफ अकाउंट्स देखे, ठीक है, ब्रांच ऑफिस गया, auditing की रिपोर्ट उसने साइन की, काफ़ी सारे उसके काम होते हैं। उसके काम करते समय उसको कोई खर्चा हुआ, कोई एक्सपेंस हुआ या उसकी कोई लाइबिलिटी बढ़ी, ठीक है, तो वो क्या करेगा, इंडेमनीफाई करेगा कंपनी के जो एसेट्स हैं, ठीक है, कंपनी के जो एसेट्स हैं वो उनमें से अपने आप को इंडेमनीफाई करेगा, जो भी उसने खर्चा किया या जो भी उसे लाइबिलिटी हुई है auditing करते समय as an auditor of the company, तो वो इंडेमनीफाई कर सकता है उन एक्सपेंसेस को, उन खर्चों को एसेट्स कंपनी के, मतलब कंपनी के जो एसेट्स हैं उनमें से वो ले सकता है पैसा या फिर कोई भी एसेट जो जिससे उसकी लाइबिलिटी डिक्रीज़ हो जाए। अगर मान लो उसने मान लो उसने बीस हज़ार रुपया खर्चा किया है अपनी तरफ से, अपनी ओर से उसने ट्वेंटी थाउजेंड खर्च किया है auditing करते समय, तो ये उसका हक है कि वो इंडेमनीफाई कर सकता है assets from the company. Guys last right आ जाता है राइट टू रेमुनरेशन। अब auditor कंपनी में काम कर रहा है, किसके लिए काम कर रहा है कि उसको थोड़ी सैलरी, थोड़ा पैसा मिलेगा, ठीक है, वो उसको रेमुनरेशन मिलेगी, तो उसका हक है कि वो अपना काम करने के बाद रेमुनरेशन मांग सकता है कंपनी से एंड डिमांड कर सकता है, क्योंकि वो काम कर रहा है किसके लिए, रेमुनरेशन के लिए, पैसे के लिए काम कर रहा है ना, उसको पैसा मिलना ही चाहिए। तो गाइज़ आज की वीडियो में हमने किए राइट्स ऑफ एन auditor. पिछली वीडियो में मैंने लायबिलिटी भी बताई है, इन्वेस्टिगेशन भी बताई है एंड पूरी इसकी playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दो एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thanks for watching this video. Meet you soon in the next video with the next topic.